नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी ने चमत्कार किया है। जब से राज्य बना है तब से अभी तक कोई भी पार्टी लगातार तीन बार चुनाव नहीं जीती है और भारतीय जनता पार्टी ने ये चमत्कार करके दिखा दिया है। लगातार तीसरी बार उसकी सरकार बनी है और तीसरी बार जो सरकार बनी है इन तीन चुनाव में सबसे अच्छी परफॉर्मेंस। हालांकि जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ फाइनल रिजल्ट नहीं आए हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी लगभग 48 सीटों पर या तो जीत चुकी है या लीड कर रही है। उसकी सरकार बनना तय है और पूरी मेजॉरिटी के साथ। 2014 में बनी थी, 46 सीटें आई थी 90 में से। 2019 में सीटें कम हो गई थी, 6 सीटें हार गई थी, 40 ही आई थी। इस बार फिर से मेजॉरिटी का मार्क जो 2014 में हासिल किया था उससे ऊपर चली गई। तो क्या-क्या अभियान चले थे? राहुल गांधी के हिसाब से आंधी चल रही थी, एक फर्जी पोलस्टर और एक फेल्ड राजनेता जिसका नाम है योगेंद्र यादव, टोटल फर्जी आदमी है। ये मैं बार-बार कहता हूं कि जिस तरह से भंडारा चलता है ना अलग-अलग मौसम में, अलग-अलग अवसरों पर, तो कुछ लोग होते हैं जो हर भंडारे में खाने पहुंच जाते हैं। योगेंद्र यादव का वही हाल है। तो इसका एक वीडियो देखा मैंने अभी, कह रहे हैं कि तीन संभावनाएं हैं, चुनाव से पहले की बात है, कह रहे हैं कि हरियाणा में तीन संभावनाएं हैं। तो लोगों ने पूछा क्या है भाई, तो उनका पहली संभावना ये है कि हरियाणा में कांग्रेस पार्टी की हवा चल रही है। तो लोगों ने पूछा दूसरी संभावना बताइए, तो मैंने कहा कि दूसरी संभावना ये है कि हरियाणा में कांग्रेस पार्टी की आंधी चल रही है। तो लोगों ने कहा आप तीसरी संभावना भी बता दीजिए। तो उन्होंने कहा कि हरियाणा में कांग्रेस पार्टी की सुनामी चल रही है। इस सुनामी में योगेंद्र यादव उड़े। लंबा समय हो गया सार्वजनिक जीवन में है, पार्टी में आने या फिर आने की कोशिश की, सफल भी हुए, आम आदमी पार्टी में आए और किसी पार्टी ने उनको लिया नहीं। हर पार्टी के लिए ढोल बजाने के लिए पहुंच जाते हैं। ये ऐसे बिन बुलाए ढोलक बजाने वाले हैं जो हर घर में कोई खुशी का मौका अगर उनको लगता है कि आने वाला है तो वहाँ पहुंच जाते हैं। तो योगेंद्र यादव के हिसाब से हरियाणा में सुनामी चल रही थी। एक समय ये देश के प्रतिष्ठित सेफोलॉजिस्ट माने जाते थे। खुद उन्होंने कहा कि मैं चुनाव की भविष्यवाणियां करता था एक समय।
अब इनकी यह हालत हो गई है। तो इन्हीं से शायद प्रेरणा लेकर या इन्हीं के बताए के अनुसार राहुल गांधी हरियाणा के चुनाव में कह रहे थे कि आंधी चल रही है कांग्रेस की हरियाणा में, तो उस आंधी में जलेबी भी उड़ गई उनकी, उस आंधी में किसानों का मुद्दा भी उड़ गया, पहलवानों का मुद्दा भी उड़ गया, अग्निवीर का भी मुद्दा उड़ गया। तो जितने मुद्दे उठाए कांग्रेस पार्टी ने सब उड़ गए। देखिए हरियाणा की स्थिति क्या थी, इस पर जब तक आप इसका विश्लेषण नहीं करेंगे, इस पर गौर नहीं करेंगे, तब तक इस रिजल्ट को सही तरीके से इसका विश्लेषण नहीं कर पाएंगे। हरियाणा में 10 साल की बीजेपी की सरकार, एंटी इनकम्बेंसी 10 साल की भारी पड़ती है किसी भी पार्टी के लिए। और उसके बाद पार्टी ने खुद एक्सेप्ट कर लिया कि एंटी इनकम्बेंसी है, मुख्यमंत्री हटा दिया लोकसभा चुनाव से पहले, नया मुख्यमंत्री लेकर आए, उनको काम करने का ज़्यादा समय नहीं मिला, लेकिन एक मैसेज दिया कि हमने गलती महसूस की और हमने गलती सुधार ली। ये बात लोगों तक पहुंच गई। हालांकि इस तरह की बातें पहुंचने में थोड़ा समय लगता है। लोकसभा चुनाव के समय भी अगर ये काम मनोहर लाल खट्टर को हटाने का 6-8 महीने पहले किया होता तो लोकसभा के चुनाव के नतीजे भी थोड़ा अलग होते, लेकिन वो बात बीत गई तो उसके बारे में बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अभी बात जो आज नतीजे आए हैं उनकी, हरियाणा में जो कुछ भी किसी रूलिंग पार्टी के लिए बुरा हो सकता था सब बुरा था। कहा जा रहा था किसान नाराज़ हैं, किसान जो है बॉर्डर पर बैठे हुए थे, बॉर्डर बंद करके बैठे हुए थे, किसानों की नाराज़गी थी। इसके बावजूद कहा जा रहा था कि हरियाणा अकेला प्रदेश है देश का जिसने 24 की 24 फसलों पर एमएसपी की गारंटी दे दी है। इसके बावजूद कहा जा रहा था किसान नाराज़ है, जाट नाराज़ है। उसके अलावा कहा जा रहा था कि पहलवान खिलाड़ी जो है वो नाराज़ है। फिर अग्निवीर को लेकर जो है शोर मचाया गया कि हरियाणा जो है ऐसे राज्यों में है जो सबसे ज़्यादा सेना में लोगों को भेजते हैं, तो अग्निवीर योजना से हरियाणा के युवकों में बड़ी नाराज़गी है। फिर कांग्रेस पार्टी ने खर्ची पर्ची का उसका जो सिस्टम था जिसे बीजेपी ने बंद कर दिया, खर्ची पर्ची समझिए अगर आप हरियाणा के बाहर के हैं तो शायद आपको नहीं मालूम होगा कि आप पैसा दीजिए, आपको विधायक एक पर्ची देगा जिसके आधार पर नियुक्ति हो जाएगी, नौकरी मिल जाएगी। हर विधायक का कांग्रेस के राज में कोटा बंधा हुआ था कि इतनी पर्ची आपको मिलेगी, उसके आधार पर आप कमाई कीजिए। इसी पर्ची खर्ची के चक्कर में ओम प्रकाश चौटाला जेल में रहे, शिक्षक भर्ती घोटाले में जेल काटना पड़ा उनको। लेकिन कांग्रेस इसके खिलाफ बोलने को तैयार नहीं हुई। उसको लगा कि ये हमारा ब्रह्मास्त्र है, इसी के सहारे हम चुनाव जीत सकते हैं। मनोहर लाल खट्टर की सरकार बनी, पहला काम किया आते ही ये खर्ची पर्ची का सिस्टम बंद कर दिया।
तो वहाँ से बीजेपी ने शुरुआत की थी। किसी भी सरकार से सौ फीसदी लोग खुश हों, प्रसन्न हों या फिर संतुष्ट हो, ऐसा होता नहीं है। लेकिन लोग तुलना करते हैं कि इससे पहले जो सरकार थी, अब जो सरकार है, उन दोनों में बेहतर कौन है, ये देखते हैं, उसके बाद फैसला करते हैं। और अगर विपक्ष की दृष्टि से देखें तो हरियाणा में जो कुछ अच्छा हो सकता था विपक्ष के लिए वो सब अच्छा था, यानी एंटी इनकम्बेंसी, मुख्यमंत्री का बदला जाना लोकसभा चुनाव से ठीक पहले। हरियाणा का विधानसभा का चुनाव मैंने पहले भी एक बार कहा था, केवल एक राज्य की सरकार बनाने या उसके बिगड़ने का नहीं था कि बीजेपी की सरकार आएगी या नहीं आएगी, कांग्रेस की सत्ता में वापसी होगी या नहीं होगी। इसका असर पूरे देश की राजनीति पर पड़ता। लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद, जिसमें बीजेपी 303 से घटकर 240 पर आ गई, ये पहला विधानसभा चुनाव था। तो इसका मैसेज बहुत जाता। अगर बीजेपी हार गई होती तो ये होता कि जो लोकसभा चुनाव में हुआ उसका कंटिन्यूएशन है, लोग नाराज़ हैं। हरियाणा के चुनाव ने ये बताया कि लोगों ने इस बात को पसंद नहीं किया, इस अभियान को कांग्रेस और विपक्ष के, कि मोदी कमज़ोर हो गए। तो मोदी कमज़ोर हो गए हैं, ये नैरेटिव नहीं चला, लोगों ने रिजेक्ट कर दिया। इसलिए आप देखिए कि जितने वोट इससे पहले यानी 2014 और 2019 के चुनाव में बीजेपी को मिले थे, सीटें मिली थी, उससे ज़्यादा मिली। और जिस तरह की जीत हुई है उसने कई चीज़ों को एक तरह से कहें सेटल कर दिया है कि राहुल गांधी सातवें आसमान पर थे, जिनके पांव ज़मीन पर पड़ ही नहीं रहे थे। 4 जून 2024 के बाद उनके पांव ज़मीन से कुछ नीचे चले जाएंगे। जह जह पांव पड़े संतन के, तह तह बंटा धार, वो हाल है राहुल गांधी का। तो राहुल गांधी के बारे में जो लोग उम्मीद कर रहे थे कि राहुल गांधी बदल गए हैं और उन्होंने कांग्रेस को बदल दिया है और देश का माहौल बदल दिया है, ये तीन बातें 4 जून के बाद से कही जा रही थी। इन तीनों अवधारणाओं को हरियाणा विधानसभा के चुनाव ने ध्वस्त कर दिया। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी के पास नायब सैनी के रूप में ऐसा मुख्यमंत्री था जो बहुत लोकप्रिय चेहरा नहीं था, लेकिन वो एक आम चेहरा था जिस लोग अपने को रिलेट कर सके। और दूसरी तरफ कांग्रेस की ओर से हालांकि औपचारिक घोषणा नहीं की गई थी, लेकिन ये बड़ा स्पष्ट कर दिया गया था कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ही मुख्यमंत्री होंगे। तो हुड्डा के 10 साल के शासन के अत्याचार लोगों को याद आ गए कि अगर हुड्डा का शासन फिर आया तो फिर क्या होने वाला है। दूसरी बात, कुमारी शैलजा का जिस तरह से अपमान किया कांग्रेसियों ने किया, और कांग्रेसियों को लगा कि इसका कोई असर नहीं होगा, उनकी जाति को लेकर, उनको लेकर। और दीपेंद्र हुड्डा के मंच से एक महिला के साथ जिस तरह की बदसलूकी हुई, वो वीडियो वायरल हुआ, तो कांग्रेस पार्टी ने उस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। ये नहीं कहा कि हम कंडेम करते हैं, गलत हुआ, जिसने किया उसको पार्टी से निकाल देंगे, ऐसा कुछ नहीं किया। कांग्रेस पार्टी को लग रहा था कि चुनाव का नतीजा तो आ चुका है, हम जीत चुके हैं, केवल उसकी घोषणा होना बाकी है। तो कांग्रेस पार्टी ने जो कुछ किया, जिस तरह से किया, उसको लग रहा था कि हरियाणा उसका जीता हुआ राज्य है। और जिस जिस तरह का माहौल बना हुआ था, खासतौर से लोकसभा चुनाव के बाद बीजेपी 10 में से 5 सीटें हार गई थी, 2019 में 10 की 10 जीती थी, इस बार केवल 5 जीती। तो इसलिए लग रहा था कि बात बिगड़ रही है। दूसरा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ज़्यादा कैंपेन नहीं किया। अब यहाँ मैंने योगेंद्र यादव की पहले बात की, एक और व्यक्ति की बात करना ज़रूरी है। उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी और उत्तर प्रदेश की सरकार में, जो उत्तर प्रदेश के दुर्भाग्य से और भारतीय जनता पार्टी में कुछ लोगों के सौभाग्य से प्रदेश का उप मुख्यमंत्री है, नाम है ब्रजेश पाठक। आज जब रिजल्ट आ रहे थे तो उनसे प्रतिक्रिया ली गई एक चैनल के द्वारा। उनसे पूछा गया कि भाई हरियाणा में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने काफ़ी प्रचार किया और जिन इलाकों में गए वहां भाजपा को अच्छी सफलता मिली है, अच्छे वोट मिले हैं। तो उनके मुंह से योगी आदित्यनाथ का नाम नहीं निकला। ये चलिए मान लेते हैं आपको चिढ़ है, नाराजगी है, आप नफरत करते हैं योगी आदित्यनाथ से, यहाँ तक मान लिया। आप अगर ये कहते कि ये वोट जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व के कारण मिले हैं, उन, उनकी अपील पर मिले हैं, उनकी छवि पर, उनके काम पर मिले हैं, ये भी मान लेते। आप हरियाणा की 10 साल की भाजपा की सरकार को क्रेडिट देते, वो भी मान लिया जाता। लेकिन उन्होंने कहा, क्या जवाब दिया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हम लोगों को जिम्मेदारी दी गई थी, मतलब कि हम लोग वहाँ मौजूद थे, वहाँ जो है कैंप किया हम लोगों ने, बहुत दिन तक रहे। तो ब्रजेश पाठक न तीन में न तेरह में उत्तर प्रदेश में ग्राम प्रधान का चुनाव अपने बूते पर नहीं जीत सकते और हरियाणा में बीजेपी को जिताने में उनका बड़ा योगदान है। तो ये हैं भारतीय जनता पार्टी के छिपे हुए दुश्मन, आस्तीन के सांप। जब तक इन आस्तीन के सांपों को बीजेपी पालती रहेगी ऐसे लोगों को, तब तक उसका नुकसान होता रहेगा और उसको उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। लेकिन हरियाणा की जीत इतनी बड़ी जीत है भारतीय जनता पार्टी के लिए और इस जीत की इतनी ज़रूरत थी भारतीय जनता पार्टी को। देखिए, पूरा नैरेटिव बदल जाता अगर बीजेपी हार जाती।
कहा जाता कि मोदी का जादू खत्म हो गया है, मोदी से लोगों का मोहभंग हो गया है, अब मोदी के नाम पर वोट नहीं पड़ेंगे। तो मैं तो कह रहा हूं कि मोदी का नाम ही काफ़ी है। मोदी कम प्रचार करें, ज़्यादा प्रचार करें, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। ये अगर दस की पाँच ना हुई होती लोकसभा की सीटें तो शायद ये नतीजा विधानसभा में ना आता। लोगों को इस बात का अफसोस हुआ, इस बात का दुख हुआ कि उन्होंने मोदी के खिलाफ वोट किया लोकसभा चुनाव में और सीटें कम कर दी। उस अफसोस की, उस दुख की भरपाई के लिए भारतीय जनता पार्टी को अब तक के इतिहास के, हरियाणा के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के अब तक के ऐतिहासिक इतिहास जो है उसके प्रदर्शन का, उसमें सबसे ज़्यादा सीटें दी। हालांकि फिर कह रहा हूं कि औपचारिक ऐलान जो है नतीजों का होना बाकी है, लेकिन इतना स्पष्ट नज़र आ रहा है जिस तरह की उसकी बढ़त है, जितने राउंड की काउंटिंग हो चुकी है, उसके बाद इस रिजल्ट में कोई अंतर नहीं आने वाला है। कांग्रेस पार्टी का अहंकार देखिए कि सुबह से वहाँ जलेबियाँ बट रही थी, ढोल नगाड़े बज रहे थे, खुशी मनाई जा रही थी और रिजल्ट जैसे जैसे क्रम बढ़ता गया वोटों की गिनती का, रिजल्ट बदलता गया। कुछ ही देर में बदल गया, बीजेपी सत्ता में आ रही है, स्पष्ट हो गया। तो भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा में जीत का असर केवल हरियाणा तक सीमित नहीं रहने वाला, इसका असर झारखंड के चुनाव पर भी पड़ेगा, इसका असर महाराष्ट्र के चुनाव पर भी पड़ेगा और आने वाले समय में यानी 2025 में जब दिल्ली विधानसभा और उसके बाद बिहार विधानसभा के चुनाव होंगे उस पर भी पड़ेगा। अब आप कहेंगे इतनी लंबी बात और इतने अलग-अलग राज्य उन पर कैसे पड़ेगा, तो नतीजे का सीधा असर नहीं होता कि बीजेपी की हरियाणा में सरकार बन गई है तो दूसरे राज्यों में भी बन जाएगी, ऐसा कोई सीधा संबंध नहीं है। बात होती है नैरेटिव की एक, और दूसरा कार्यकर्ता के उत्साह की। जीत से कार्यकर्ता उत्साहित होता है। हरियाणा ने यह बताया, भारतीय जनता पार्टी को बताया नहीं बल्कि फिर से याद दिलाया, शायद वो भूलने लगी थी कि उसके संगठन की ताकत क्या है और हरियाणा में संगठित भाजपा क्या कर सकती है। ये जो है भारतीय जनता पार्टी को, उसके कार्यकर्ताओं को, नेताओं को ये जनता का संदेश है कि अगर आप एक रहेंगे, संगठित रहेंगे तो हम आपके साथ हैं। आप आपस में बटे हुए रहेंगे तो अगर बटोगे तो क्या होगा याद समझ लो। तो ये बात केवल देश के स्तर पर नहीं है, संगठन के स्तर पर भी है, राज्य के स्तर पर भी है कि बटोगे तो नुकसान उठाओगे। तो हरियाणा का नतीजा भारतीय जनता पार्टी के लिए एक नए नैरेटिव का कारण बनेगी।
भाजपा को राष्ट्रीय स्तर पर एक नया नैरेटिव गढ़ने का मौका देगी, अवसर देगी और उसके लिए एक परिस्थिति, एक माहौल बना दिया है। नहीं तो हरियाणा के चुनाव अगर मान लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी हार जाती, पहला असर क्या होता? ये जो बॉर्डर पर बैठे हैं किसान, इनको पंजाब से भी जोड़कर दिल्ली भेजा जाता है। पूरी तरह से अराजकता पैदा करने की कोशिश होती। तथाकथित किसान आंदोलन के समय नहीं हो पाया, वो करने की कोशिश होती। ये जो तथाकथित किसान आंदोलन को चलाने वाले हैं, उनका एक ही मकसद है, अराजकता पैदा करना, कि ऐस इतना प्रवोक करो कि पुलिस को बल प्रयोग करना पड़े, गोली चलानी पड़े, नहीं तो कम से कम लाठी चलानी पड़े। तो देश भर में हम ये नैरेटिव बना सकें कि देखिए मोदी की सरकार किसानों को पिटवा रही है, उन पर अत्याचार कर रही है। मोदी की सरकार ने ये नैरेटिव बनने ही नहीं दिया, नुकसान भले उठा लिया चुनावी रूप से, लेकिन ये नैरेटिव नहीं बनने दिया। तीन कृषि कानून वापस ले लिए, लेकिन ये नैरेटिव नहीं बनने दिया। तो कई बार जो है धैर्य आपको लॉन्ग रन में उसका नतीजा मिलता है, उसका परिणाम मिलता है। शॉर्ट टर्म में या अल्पकाल में जो है उसका नुकसान होता है, लेकिन आप धैर्य को बनाए रखें तो जो है आपको अल्टीमेटली फ़ायदा होता है। वो हरियाणा विधानसभा के चुनाव ने बताया। तो देश को अराजकता की आग में झोंकने का एक और अवसर मोदी और भारत विरोधियों से छीन लिया है हरियाणा के मतदाताओं ने। ये है इस चुनाव का संदेश। इसलिए ये कह रहा हूं कि एक राज्य के में सरकार बनने या न बनने का चुनाव नहीं था, ये नेशनल पॉलिटिक्स का नैरेटिव सेट करने का। 4 जून 2024 के बाद जो नैरेटिव का इनिशिएटिव बीजेपी के हाथ से निकल गया था, वो नैरेटिव का इनिशिएटिव फिर बीजेपी के हाथ में आ गया है। अब बीजेपी नैरेटिव फिर से सेट करेगी और उसके विरोधी उसको फॉलो करेंगे। जो बीच में मामला पलट गया था, अब वो फिर से, जो ग्रहों की चाल कई बार टेढ़ी हो जाती है और फिर सीधी होती है, उसी तरह से ये जो नैरेटिव की चाल है टेढ़ी हो गई थी, वो फिर से सीधी हो गई है। तो अब भारतीय जनता पार्टी के लिए, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता खास तौर से जो 4 जून 2024 के बाद से थोड़ा निराश था, हताश भी था, उत्साह में कमी आ गई थी, वो सब दूर हो जाएगा। एक नए उत्साह के साथ आने वाले समय में, मतलब आने वाले समय मतलब ज़्यादा समय नहीं है, एक डेढ़ महीने का ही समय है बाकी। महाराष्ट्र, उसके अलावा झारखंड में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, तो वहाँ चुनाव पर तो असर पड़ेगा, पार्टी कार्यकर्ताओं पर, संगठन पर असर पड़ेगा, साथ में खासतौर से अगर महाराष्ट्र की बात करें और झारखंड की भी, थोड़े कम स्तर पर जो गठबंधन होगा, जो गठबंधन के साथी हैं, उनमें सीट बंटवारे के मुद्दे पर का भी असर पड़ेगा। अगर भाजपा हार गई होती तो उसके गठबंधन के साथी दलों का दबाव बढ़ता उस ज़्यादा से ज़्यादा सीटें देने का। अब इसका उल्टा होगा। अब भारतीय जनता पार्टी तय करेगी कि गठबंधन में किस दल को, किस साथी दल को कितनी सीटें देनी है। तो पूरा नैरेटिव आप देखिए इस तरह से बदलेगा। किसानों से जोड़कर देखा गया हरियाणा के चुनाव को कि हरियाणा में हार का मतलब किसान नाराज है। सबसे बड़ा मुद्दा, दो मुद्दे सबसे बड़े बनाए गए। पहलवानों का मुद्दा हरियाणा तक सीमित था, लेकिन दो मुद्दे जो राष्ट्रीय स्तर पर बनाने की कोशिश हुई, एक किसान नाराज, दूसरा अग्निवीर योजना से जवान नाराज। ये दोनों मुद्दे जो है वो ध्वस्त हो गए हैं इस चुनाव नतीजे से। तो देखिए, नैरेटिव जब बदलना शुरू होता है तो उसकी गति बड़ी तेज़ होती है। तो इस सब में जो बदलाव शुरू हुआ है हरियाणा से, बदलाव की ये हवा धीरे धीरे आंधी और सुनामी में बदलेगी। हरियाणा में सुनामी नहीं चल रही थी कांग्रेस की, अब ये बीजेपी की नैरेटिव की सुनामी आने वाले समय में चलेगी। तो ये जो बहुत बड़े सेफोलॉजिस्ट हैं, जो अपने को परम ज्ञानी समझते हैं, लगातार फेल हो रहे हैं। और ये तो प्रोफेशनल थे भाई, कोई पत्रकार भविष्यवाणी करे, कोई पत्रकार अनुमान लगाए, गलत हो जाए, ये बात समझ में आती है। ये तो साइंटिफिक आधार पर जो है काम करने का दावा करते हैं और ये ये मानते हैं कि पत्रकारों से ज़्यादा समझदार हैं, इनको ज़्यादा समझ है, इनके पास संसाधन ज़्यादा हैं, इनके पास हर तरह की सुविधा उपलब्ध है। उसके बाद ये बोल रहे हैं। वो वीडियो अगर कहीं आपको मिल जाए सोशल मीडिया पर, देखना चाहिए योगेंद्र यादव का। चेहरे से जो है हंसी फूट रही थी, खुशी दबाए दब नहीं रही थी कि हरियाणा में कांग्रेस की सुनामी चल रही है। अब देखना है अगला वीडियो क्या आता है, वो सुनामी कहाँ गई, उसकी दिशा क्या हो गई। ये उम्मीद करते हैं कि योगेंद्र यादव बताएंगे। तो हरियाणा ने देश की राजनीति को एक नई दिशा दिखाई है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।